हाई व्यल्कम् टू दा यूनिक एनिमर ब्रीड इनफो इससमय हम है जोबर जोबर शहर जोकर जोकि अली राजपु डिश्टिक्न में आता है अली राजपु डिश्टिक्न में नाईम भाई के साथ है हजरत गोड फाल्पार अलेकुम कारविवयो के काफी बख्रय हैं जो भाई को अगर बेचने के लिए बखरे चाहिए तादात में गाड़ी एक बार में इंशालला फूरी भर देंगे ये ये तो एक नजारा है काफी बखरे और भी नईम भाई पास अवेलेबल रहे तो हमेंसा बारा महीने का काम है नईम भाई पास आपको दिखाते हैं इनके बताएंगे हमें इस बारे में बताएं तो नईम भाई ये बखरा ये साब इसका वेट पिछोत्तर किलो पिछोत्तर किलो लाइग जी दात में कितना हो गया है चार दात का बखरा है काफी खुपसूरत आप इसको देखिए जैसे कलर पेटन देखिए पुर्बानी के लिए खसी बखरे हाँ अधिकतर यहां खसी बखरे और अगर अंडूल अगर किसी को चाहिए हो तो अयूब भाई कैसे क्या मिल जाते हैं अपने पास अंडूल बखरे बे अगर किसी बहुत सो की पसंद रहती है मेरे पास अंडूल भी मिल जाएंगे और किफादी दाम में जैसे आपने इसकी बात करें पीचोत्तर किलो का लाइज रेट है इसका रेट क्या होगा चालीस हजार रूपे और आपने सुना चालीस हजार रूपे इसमें भाव हो जाएगा हो जाएगा मतलब और भी गुंजाइश है कम जादा की है ना ठीक है आयू भाई अब अपना दूसरा दिखाएगा नाइम भाई शौरी अईयू भाई और नाइम भाई दो भाई है उसमें में नाइम भाई से भी वीडियो एक बार शूट हो चूटी है ठीक है नाइम भाई अगला बग्रा दिखाईए और बखरों के बारें बताएगे अब आप क्या कून से क्या डिटेल पर जिए रेट प्राइस के साथ हर फार्मर नी बताता है नहीं भाई प्राइस के साथ बता है चार दात बखरा है जी और 30,000 रुपर तीजार रुपे में चार दात बखरा उसका वेठ हे साठ किलो साठ किलो जी है लगबद क्या होगी इसकी हाइट रिय ये समझ लिजे आपके एक एक वर हम बक्रा दिखाते हैं यह छे दात पर माशालला एक दम शाइनिंग में बक्रा बगली वगेरा प्यारी निकलीव भी है या इसकी कीमत क्या होगी इसके भी 40,000 रुपर चार दात में शोट हाइट में जी यह 25,000 रुपर दाम है पर जी है और जो भी फिर बेठेक हो अपर देंगे कम जादा भी हो सकते है जी जैसे अपने फार्म पर काफी भखर दिखिर है इसमें में चाहूँगा का सबसे कम रेंज का कों सा है आरे से 15,000 रुपर दर रहा हजार पंदरह हजार का बक्रा मिलना बहुत मुश्किल है पंदरह हजार इस मेहङगा के दोर में न तो ऐसा बकरा ढूनना बहुत ही मुश्किल होता है। जी, क्या प्राइज है इसका? अश्के ताब 16,000 रुपे दाम हम रख रहे हैं लेकिन 15,000 रुप में बकरा ढेंगा और ऐसे किफायदी दामने बजार में बकरा ढूनना आज के तो मेंगाई के दोर में मुश्किल है। बहुत मुश्किल है। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। हर बजार में हम घूमते हैं लेकिन हमको 15,000 का बकरा नहीं मिलता। जिशकी बाद भी खुरबान यंभान धी करने की मैं कम वरेखी तो हसाब से हर रोगार। उन गरेंगा दे youth. काफी बक्रे जैसे आपको ये एक दिखाया काफी बक्रे 15.16 और लाश्ट प्राइज अपने पास कहां तक की रेट की रेट दे हाइस्ट कितना चालीस हजार रुपर का बक्रा है और नीचे से पंदरा हजार रुपर का बक्रा है और जिस किसी भी भाई को चाहिए नाइम अब आपको हम दिखाते हैं इनके अंडुल बक्रे अभी जो एक खसी का सेक्शन देख लिया कि काफी बक्रे अब एक एक अगर आपको दिखाएंगे तो आप भी बूर हो जाओ गए देखते हैं कि इतनी बड़ी वीडियो बना दी आप एक ओवर्वीव लेजिए अगर इन इन बक्रों मेशन को आपको पसंद आता है तो एक शों डालिये उनके नमभर पर वाक्रा वाट्सप भी अवेलेबन है नो बज़े भी बक्र आपको पसंद आता है किफाहिती दामों पर अवेलेबन यहां अब हम ताविश के साथ दिखाते हैं के ताविश को कुण सा बकरा बसंद आताा जैसे छोटे ब GREG करते बकरा इतना अब ताभी बताइगा ताविश अपनों久 इस से नहीं अब जे से इसा लग रहा हा, काला सा भी, बता, छोटा, बड़ा, कौन सा पसंद आया, जोगो ते होने होला, कौन सा आहिए, गलना बच्चों को आवाज करने वाले, और थोड़े फू कर चेहरे के, क्यों अच्छा लगा हो, दूसरे बा करें अच्छे क्यों नहीं लगी है, क्यों यह यह नहीं पसंद है यह भी तो किता अच्छा लग रहा है हैं नहीं और कुण सा पसंद है चलो बता हूँ दूड़ो दूड़ो मंडी में देख यह बड़े बाल का यह भी पसंद अच्छी लेंट का बकरा है हुखा रहे हैं पल्टी कर भी सकते हैं इसको जैसे ताविश यहां खड़ा हूँ हाइट आपको बता दें कि यह बच्चे के हाइट के हिसाब से देखो कितनी है अच्छी लेंद का बगरा है जो ताविश को पसंद आया है बगरा है ना अच्छा लगा न यह वाला कि हजरत ग पली एग्रेशिव बकरा है जी बता यह नाइम भाई इसके बारे में नरब बख्रा चार दात का बख्रा है और इसका बेट पचास किलो से उपर है पचासकिलो सो पर यह नर भक्रे अपने पास क्या रेंज में मिल जाते हम अच्छा जैसे इसके बाद कर रहे तो यह क्या रेट का होगा यह 28,000 बोलने के हैं जी नसल वाला बक्रा है अच्छा और फाइनल जो भी हो जाएगा बेठक तो वह कर देंगे इंशालला इसके अंदर और गुंजाई से जी अच्छा एक चीज में देख रहा हूं कि इसके सिंग पर यह ब्लड आ रहा है यह साब क्या गुस्से वाला बक्रा है अगर तुमने थोड़ा सा छेड़ द्या तो फिर दीवार में भी सीर कूट लेते हैं उसकी वज़े से यह क्या है कि खुद का नुकसान करते हैं और टूटा नहीं है सी लेकिन वह क्या है कि उपर की जो खोल होती है तो थोड़ी सी देमेट मतला कुरूबानी हो जाता है ठीक हम आपको इनके अगले नर बक्रे दिखा रहें जिसकी सी भाई को अगर ब्रीडिंग के लिए भी चाहिए हो तो अच्छी लेंद का बक्रा है जहालर भी बहुत प्यारी है क्या इसकी डिटेल होगी यह ज़ब चा और इसी के साथ साथ हम एक और आपको बक्रा दिखाते हैं काफी अच्छे शिक्कों मैं जी बिटा खड़ा हो उठाव बिटा खड़ा करो इसंग कर दो कि मार देगा तो कहीं जी इसके बारे में बताइए यह जाल यह जाएगा जो भी आपकी बेठक में जो भी आप सोधा करो और गाड़ी मुंबई पूने सूरत एहमदाबाद इधर सभी दूर की भाराती है बग्रेग अगर आप से सोधा हो जाता है तो यह बग्रा डिलेवर होने में भी अभी आसानी हो जा यहां से महराष्ट्र और गुजरात की आ रही है सिरोही में ब्रीडिंग के लिए चाहिए हो कुर्मानी के लिए चाहिए हो तो काफी एग्रेसिव बक्रा और ज्छालर पट्टी बहुत प्यारी माशालला देखे इसके बारे में बताइए यह जाब असी किलो बेट है इसका संपर्क कीजिए एक बार विजीट कीजिए विजीट करेंगे तो काफी चीज है क्योंकर केमरे पर आपको इतना हाइट लेंथ मालूम नी पड़ती जितना आप सामने आके देखेंगे आयूब भाई नाइम भाई से आईए संपर्क कीजिए और मिलते आप से अगली वीडि कीजिए